नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। तो चलिए आज मैं जो आपको नोटिस से अवगत कराना चाहूँगा, ये है आपका प्लेसमेंट से रिलेटेड और किसमें है, HDFC Bank से रिलेटेड है। तो आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे, ये शॉर्ट नोटिस में निकाला गया है और इस, इसके लिए आपको डायरेक्टली क्या करना है, यहाँ पे देखिए Assistant Manager at HDFC उसके लिए है। और किन के लिए है, ईयर ऑफ पासिंग 2022 और 2023, UG हो या PG हो, जो 2022 और 2023 में पास आउट होने वाले हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसमें के लिए कौन सा कौन सा स्ट्रीम मांगा गया है वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अंत तक वीडियो में बने रहेंगे, पूरा विश्लेषण के साथ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और जो पहली बार आए हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो ये आपको व्हाट्सअप का चैनल दिख रहा है, मतलब कि ये व्हाट्सअप का एक आपका ग्रुप दिख रहा है, उसमें ये नोटिस मैंने डाला भी है ऑलरेडी। तो इसी तरह से आपको अगर इस व्हाट्सअप ग्रुप में भी ऐड होना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस पर भी जा करके आप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। तो चलिए इसमें बताया गया है डायरेक्टली कि HDFC Bank में जो है एम्प्लॉयमेंट का अपॉर्चुनिटी निकाला गया है, जिसमें ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट को Personal Bankers इन ग्रेड में Trainee के पोस्ट पे हायर किया जाएगा, जिसमें annual gross जो दिया दिखाया गया है सैलरी वो 3.5 Lakhs दिखाया गया है। तो उसके बाद में क्या होगा कि इसके बाद में एक ईयर आपका प्रोविज़न पीरियड होगा पोस्ट ज्वाइनिंग के लिए, उसके बाद में आपको जो है Assistant Manager में आपको अपग्रेड किया जाएगा। तो इसके लिए जो है कौन एलिजिबल है, जो UG और PG 2022 और 2023 में स्टूडेंट हैं, और कौन सा कौन सा स्ट्रीम का इसमें एलिजिबल है, उसके लिए English, math, physics, chemistry, botany, computer science, Computer Application, Business Administration मतलब BBA, commerce और Economics, इतने जो स्ट्रीम हैं, इतने स्ट्रीम के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का प्रोसीड्योर क्या है मैं वो भी बताना चाह रहा हूँ। ये Selection Process उसके पहले बता दें। सिलेक्शन देखिए, पहले तो Application आपका स्क्रीनिंग किया जाएगा, उसमें Pre-Placement Talk होगा, मतलब कि एक सेमिनार टाइप का होगा जिसमें Pre-Placement Talk होगा। इसके बाद असाइनमेंट होती है, असाइनमेंट होगी, उसके बाद Personal Interview होगा। उसके बाद में इंटरव्यू के बाद में जो भी स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं वो अंडर गो करेंगे NISM training के लिए, फ्रॉम CIEL के थ्रू से NISM का ट्रेनिंग होगा, उसमें इंटरव्यू, इंटरव्यू के बाद में वो ट्रेनिंग होगा। वही बताना चाहेंगे कि जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड है तो अप्लाई कैसे करना है। तो सबसे पहली बात है, गर्ल्स के लिए अलग डेट दिया गया, बॉयज़ के लिए अलग डेट दिया, दिया गया है। तो आपको करना क्या है कि जो गर्ल्स हैं जो इंटरेस्टेड हैं और जो इस क्राइटेरिया को फॉलो कर रहे हैं, उनको 13 मार्च 2023 को 11 बजे से लेकर के 1:30 बजे के बीच में Placement Cell ऑफिस में जाना है, रीता मैम से मिलना है। 13 मार्च को याद रखेंगे, 13 मार्च जो आपका मंडे है, आपको 13 मार्च को जा कर के वहाँ पर Placement Cell में जाना है। वहाँ जा कर के रीता मैम मिलेगी आपको, उनको जा कर के CV जमा करना है और वहाँ पर कुछ रजिस्ट्रेशन करना होगा अपना ऑफलाइन तौर पे, वो रजिस्ट्रेशन करेंगे। और आपका जो है इंटरव्यू जो होगा वो 14 मार्च 2023 को रखा गया है, ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट।
ठीक है, ये फीमेल कैंडिडेट के लिए है। उसके बाद में वेन्यू और अदर डिटेल जो है, मतलब कि कहाँ पर आपका इंटरव्यू होगा और जो भी डिटेल होगा वो डिटेल आपका जो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन अपना करा रहे हैं उसमें ईमेल आईडी जो होगा, नंबर जो होगा, ईमेल आईडी पे आपको साझा कर दी जाएगी, मतलब आपको सेंड कर दिया जाएगा। वहीं पर उसके बाद में जो स्टूडेंट बॉयज जो स्टूडेंट जो इसमें एलिजिबल हैं, जो अप्लाई करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, उनको 14 मार्च 2023 को 11 बजे से लेकर के 1:30 बजे के बीच में प्लेस-, Placement Cell के ऑफिस में जा कर के रीता मैम से मिलना है, उनको जा कर के अपना सीवी जमा करना है। सीवी जमा करेंगे, वहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। आपका इंटरव्यू कब होगा बॉयज़ का, वो ब-, बॉयज़ का इंटरव्यू होगा 15 मार्च 2023 को। और वेन्यू और जो डिटेल जो है, मतलब कि इंटरव्यू कब होगा, कहाँ होगा, उसका डिटेल जो है वो आपका जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा उसमें आपका अपडेट मिल जाएगा। तो ईमेल आईडी को अच्छे से आप, अ, चेक करते रहेंगे, मोबाइल नंबर को चेक करते रहेंगे, ठीक है। उसके बाद में आपको बताना चाहेंगे कि स्टूडेंट को क्या करना है, पहले आप ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन कराना है, मतलब सीवी जा करके देना है, आप जा करके सीवी वहाँ पर दीजिए। उसके बाद में आपको क्या करना होगा, ये गूगल फॉर्म भरना होगा। आपका गूगल फॉर्म भरना होगा, गूगल फॉर्म भरेंगे क्योंकि दोनों करना जरूरी है, गूगल फॉर्म भी भरना है और ऑफलाइन तौर पे सीवी जा करके जमा जरूर करना है। तो ये Placement Cell की ओर से नोटिस निकाला गया Marwari College Ranchi की ओर से। तो फॉर्म कैसे भरना है, चलिए फॉर्म में मैं एक बार क्लिक करके आपको बता देना चाहूँगा, क्योंकि जो ये फॉर्म भरेंगे उसी के अनुसार फिर आपका डिटेल साझा होगा। इसमें क्या करना है, देखिए आपका पूरा डिटेल वही सारा चीज़ डिटेल बताया गया है इसमें, डिटेल सारा चीज़ जो मैंने अभी आपको बताया वही सेम डिटेल है। इसमें अपना email ID, name, date of birth, email ID फिर से आपको डालना होगा और ईमेल आईडी को रेगुलर आप चेक करते रहेंगे। मोबाइल नंबर, व्हाट्सअप नंबर आपका जो होगा, आपका घर का जो एड्रेस है वो डालना है। उसके बाद में आपका जेंडर, फिर स्ट्रीम कौन सा है, English, math, Physics, Chemistry, Botany, Computer Application, ये, ये है आपको सब डालना है। उसके बाद में क्वालिफिकेशन अपडेट UG में है या PG में है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है 2022 और 2023, ये सिर्फ Marwari College के स्टूडेंट ही अप्लाई कर सकते हैं और जो अभी 2022 और 2023 है बस वही, उसके अलावा दूसरा कोई नहीं कर सकते हैं। क्लास 10 में आपका कितना परसेंटेज आया था, क्लास 12 में कितना परसेंटेज आया था वो डालना है, और ग्रेजुएशन में आपका कितना परसेंटेज है और मास्टर में कितना परसेंटेज है। तो ग्रेजुएशन जिनका है अभी तक मान लीजिए आपका सेमेस्टर 3 तक का रिजल्ट आया, 4 का रिजल्ट नहीं आया, तो सेमेस्टर 1 2 3 तीनों को जोड़ दीजिएगा, उसका एवरेज निकाल करके आपको डालना होगा। तो एवरेज परसेंटेज आपको डालना है जहाँ तक आपका रिजल्ट आया है। अगर सेमेस्टर 4 तक का रिजल्ट आया तो सेमेस्टर 4 तक का रिजल्ट डालिए, मतलब उसका एग्रीगेट निकाल करके। और जो मास्टर में है मास्टर का ये डाल सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या है, link of your updated CV। तो आपको क्या करना है, आपका जो सीवी है, सीवी को क्या करेंगे आप, पहले गूगल ड्राइव में अपना सेव करेंगे, उसको पब्लिक करेंगे। पब्लिक करने के बाद में उसके बाद में आपको यहाँ पर लिंक उसका आपको सबमिट करना होगा। लिंक सबमिट करेंगे, उसके बाद में यहाँ सेंड में या कॉपी ये कर देंगे तो आपका ईमेल में भी इसका कॉपी आ जाएगा कि आपने फॉर्म भरा था और सबमिट कर देना है। ये आपके प्रोसेस है, सिंपल सा प्रोसेस है, आप इसको ज़रूर फॉलो करें। और अगर आपको नहीं आता है तो कैसे आपको करना है वो भी डिटेल में बताना चाहूँगा कि आपका इस तरह से कर लीजिए। उसके बाद में जो भी डिटेल होगा मैं आपको साझा करता रहूँगा। अधिक जानकारी के लिए आप वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।